गाइस क्या आपको पता है कि महेंदर सिंग धोनी अपने जो हेलमेट है उस पे तिरंगा जहंडा क्यों नहीं छपवाते और क्या आप ये जानते हैं कि अब तक का सबसे तेज भुकब कब और कहां पर आया था तो कुछ इसी प्रकार के कमाल के फेक्ट को हम जानने वाले हैं हमारे इस वीडियो में तो वीडियो के लाश्ट तक बने रहिएगा चलिए जानते हैं फैक्ट नमबर वन का इस हर्याडा में रहने वाली वेस्णवी गुपता को तो आप सभी लोग जानते ही होंगे जो की आठ साल की है जिन्हें की अभी कुछ दिन पहले गूगल गर्ल के नाम से भी जाना जा रहा था क्योंकि इन्हें कई ऐसे सवालों के जवाब मालूम हैं जो किसी नौर्वल इंसान को नहीं मालूम होते लेकिन दोस्तो अभी हाल में ही उन्हें हुला हुग गर्ल के नाम से भी जाना जा रहा है क्योंकि उन्होंने सिर्फ एक मिनट में 207 बार हुला हुग करके एक विस्व रिकॉर्ड बना दिया है और वो भी सिर्फ एक पैर पर खड़े होका अगर आपको नहीं पता है कि हुला हुग क्या होता है तो मैं आपको बता दूँ फैक नमबर टू दोस्तो क्या आप जानते हैं कि दुनिया का सबसे खतरनाक जहर कौन सा है नहीं जानते हैं तो चलिए मैं बता देता है दरसल दोस्तो बोटाक्स नाम का एक ऐसा जहर है जो कि दुनिया का सबसे खतरनाक जहर है इस जहर का केवल 4 गराम मात्रा पूरी दुनिया के जितने भी इंसान है उन्हें मार सकता है दोस्तो आपकी जानकारी के लिए बता दू अब तक का सबसे तेज भुकम्प 23 जनवरी 1556 इस्वी में जीन के सांसी प्रांत में आई थी इस भुकम्प की वज़ा से 8,30,000 लोग मारे गए थे और इस भुकम्प का असर 840 किलोमीटर दूर तक हुआ था फैक्ट नमबर फोर गाइस क्या आपको विश्वास होगा मेरी बातों पर कि इंसान के आशूओं का भी नमक बना कर बेचा जाता है जैसा कि आपको पता है कि हर इंसान का जो पसीना या फिर जो आसू होता है वो नमकीन होता है दरसल दोस्तों लंदन की एक कमपनी होस्टस स्ट्रीट मॉंस्टर सपलीन नाम की जो कमपनी है ये ऐसा काम करती है ये कमपनी इंसानों के द्वारा अलग-अलग भावनाओं से निकले हुए आशुओं को अलग-अलग तरीके से नमक बना कर पेचती है है न ये बिल्कुल कमाल का फेक्ट फेक्ट नमर फाइब गाइस आपने कभी भी भेंदर सिंग धोनी के हेलमेट पर तिरंगे जंडे का फोटो नहीं देखा होगा और ऐसा इसलिए होता है क्योंकि वह जब भी बिकेट कीपरिंग करते हैं उन्हें हेलमेट को जमीन पर नीचे रखना पाता है जो कि उन्हें बिल्कुल पसंद नहीं है कि उनका तिरंगा कभी भी जमीन पर गिरे इसकी वज़ा से वह अपने हेलमेट पर तिरंगा बिल्कुल ही नहीं छपवाते हैं तो गाइस यह पांच अमेजिंग फेक्ट आपको कैसे लगे हमें कमेट करके जरूर बताईए अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिए और हमारे चैनल को इसी प्रकार के मज़दार फेक्ट को देखते रहने के लिए चैनल को सब्स्राइब कर लें धन्यवाद झाल